नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का भाई फिर से स्वागत है इस फार्म के पार्ट टू के अंदर। और हमने आपको भाई पार्ट फ़र्स्ट के अंदर दिखाया था किंग देवली और तहसीलदार बच्चा भाई, है ना। तो सर किंग देवली जो बच्चा है वो सर अभी रिसेंट में ही नया लेके आए हुए हैं और वो देव घोड़े का बच्चा है। तो किसी भाई ने अगर वो वीडियो नहीं देखी हो तो आप इस फार्म का पार्ट फ़र्स्ट जाकर देख सकते हैं, है ना। और दोनों जो घोड़े हैं तहसीलदार और किंग देवली, दोनों घोड़ों की कवरिंग चालू है और दोनों जो घोड़ों की कवरिंग फ़ीस है वो है एक लाख इक्यावन हज़ार रुपये। तो किसी भाई को अगर अपनी घोड़ी भी मैट करानी हो तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं, स्क्रीन पर नंबर चल रहे होंगे। बाकी इस वीडियो के अंदर हम आपको भाई राफेल और एक और बच्चा है सर के पास में, वो हम इस वीडियो के अंदर दिखाने वाले हैं। वैसे हमने भाई राफेल घोड़े के बारे में आपको पहले भी बता रखा है और मेरे को लगता है कि अगर हरिद्वार का नाम आए तो राफेल का नाम भी साथ में ही आता है। तो सर जो घोड़ा हम राफेल लोगों को दिखा रहे हैं, तो जो नए लोग जुड़ते रहते हैं उनके हिसाब से एक बार इसकी भी हम लोगों को डिटेल देते हैं, कौन है इसका बाप राफेल का?
जी। ये राफेल जो है काले कांटे का बेटा है और इसकी मदर अलवीरा है, रत्नाकर की है वो।
हम्म हम्म। ओके, तो मदर किसके पास में सर इसकी?
जी जी। मदर इसके रणदीप देवला, रणदीप भाई उनके पास है।
अच्छा, रणदीप भाई के पास में।
हाँ हाँ जी, उनके पास है।
बाकी सर राफेल की हाइट कितनी है?
राफेल की हाइट जो है सिक्सटी सेवन प्लस है।
सिक्सटी सेवन प्लस।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
तो और भी जाएगा क्या सर थोड़ा बहुत हाइट में?
नहीं, अब काफ़ी है इतनी हाइट। हाइट के साथ उसका स्ट्रक्चर, उसके ईयर, उसका फेस प्रोफाइल, लेंथ, गर्दन, सब कुछ है।
हम्म हम्म
अभी तो खैर पाँच साल का पूरा नहीं हुआ वो, और जब तक उम्मीद है कि अभी और सुधार इसके घोड़े के अंदर आएगा अभी।
हम्म। तो अभी कितनी उम्र का होगा सर? पाँच साल का हुआ कि नहीं हुआ?
ना, पौने पाँच साल का हो गया।
पौने पाँच साल का।
हाँ जी हाँ जी।
बाकी सर अगर जैसे राफेल से बात करें तो मेरे को लगता है कि राफेल के तो मार्केट में एक से एक बेहतरीन रिजल्ट आ चुके हैं और आपने भी बहुत सारे रिजल्ट बहुत अच्छी अच्छी कीमतों में मेरे को लगता है बेचे भी है।
हाँ जी, बहुत अच्छे हैं। मैंने बहुत रिकॉर्डेबल इसके अभी मेरे पास इसके तीन चार बच्ची, तीन बच्चियाँ थी और एक कोल्ट था, और बहुत रिकॉर्डेबल मैंने प्राइस में दिए हैं इसके बच्चे।
हम्म हम्म। राफेल का सर सबसे महंगा बच्चा कितने में बेचा होगा? <laughs> एक एक मान के चलो और कोई चीज़ से कंपेयर करके बता दो अगर रेट नहीं बतानी तो।
हाँ, लोग उतने में घोड़ा ढूंढते हैं, अच्छा इतने में दिया
हाँ, यानी कि बच्चा कितनी उम्र का होगा सर?
बच्चा दो महीने का गया मेरे पास वो साढ़े चार महीने का हो गया, लेकिन उसके लिए मैंने जो है जो ऑनर को जो है लिख के दिया है प्लेन पेपर पे कि ये सत्तर प्लस जाएगा।
दो महीने का। हम्म हम्म सत्तर प्लस, यानी कि राफेल से ज़्यादा चला जाएगा?
हाँ, वो राफेल से बहुत बड़ा जाएगा। एक्चुअली क्या है कि वो जो उसकी मदर है वो ब्लू बेल है।
हम्म विलुवेल, अच्छा।
हाँ, तो लगभग सिक्सटी एट से ऊपर की है घोड़ी है, तो वो मेल है तो डेफिनेटली अपनी मदर से तो बड़ा जाना चाहिए। और अभी मेरे ख्याल में सात महीने का हुआ है वो, सात महीने में वो फिफ्टी सेवन प्लस होगा अभी।
हम्म। तो सर कभी कभार जैसे जो घोड़ियाँ आपसे मैट होके जाती है, वैसे कितनी घोड़ियाँ मैट हो चुकी है राफेल से?
काफ़ी घोड़ियाँ अभी भी मेरे ख्याल में अभी हमने ओपन ही करा से पंद्रह बीस दिन से तो मेरे ख्याल में नौ दस घोड़ियाँ तो अभी भी होके चले गई।
और टोटल जब से आपके पास में होगा जब
पहले पिछले साल इसके लगभग अड़तीस के करीब घोड़ियाँ अड़तीस के
अड़तीस के करीब घोड़िया। तो क्या फ़ीस रख रखी है सर इसकी?
पहले इक्यावन थी, अब पिछहत्तर कर दिया है।
पचहत्तर हज़ार।
हाँ।
तो सर जो घोड़िया राफेल से मैट होके जाती है तो कभी कभार कोई अच्छी घोड़ी आती होगी तो आपका मन करता होगा कि भाई इसका बच्चा मेरे को दे देना। तो वो लोग आपको बच्चा देते हैं कि नहीं देते वापस?
नहीं, मैं नहीं, मैं तो बच्चे बे इसके पेट में ही मैंने बुक कर लिए थे और वो तीन, दो, तीन बच्चे मेरे पास ही आई हैं।
हम्म हम्म। अच्छा।
हाँ पेट में बुक, घोड़ी अच्छी है तो मैं तो अपने घोड़े के बच्चे जो है पेट में बुक करता हूँ। अभी मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ, अभी जो तहसीलदार से मैंने फ़र्स्ट घोड़ी जिस पे छोड़ा है, उसका बच्चा मेरा पेट में बुक है।
हम्म हम्म। हाँ हाँ। अच्छा पेट में बुक है?
हाँ जी, पेट में बुक है। तो मैं मैं तो बोलता हूँ सब लोगों को कि आप जो है अच्छी घोड़ियाँ रखो भाई, और मेरे घोड़े से मेट होती है भैया, उसका बच्चा मेरा है।
तो हाँ हाँ। तो तो जैसे माने चलो कभी कभार सर कोई हल्की घोड़ी आ जाती होगी तो फिर उसका उसका बच्चा कैसे?
आप पेट में बुक कर हम्म। नहीं, हल्की पे मैं छोड़ता ही नहीं भाई। मैंने मेरे गेट से करीब करीब ऐसी पैंतीस चालीस घोड़ियाँ बाहर गई होंगी।
क्यों सर आपको वो नुकसान नहीं हुआ होगा इतना?
हाँ अब कोई फ़र्क नहीं, नुकसान नफ़े की तो बात ही नहीं है प्रदीप भाई, ये तो अपने शौक़ के लिए है।
हम्म नहीं तो लोग तो मार्केट में ऐसा रहता है ना कि भाई पैसा आना चाहिए कवरिंग का बाकी का तो
भाई मार्क मार्किंग में देखो, मार्केट में क्या है, फिर वही बात है कि एक अभी एक बड़े घोड़े के दो बच्चे मुझे व्हाट्सअप किए, ठीक है नहीं, घोड़े की फ़ीस मेरे ख्याल में तीन लाख रुपए के आसपास हो रखी है, ढाई तीन लाख रुपए की।
हम्म हम्म। जो तीन लाख रुपए?
हाँ और उसके बच्चे मुझे डेढ़ डेढ़ लाख रुपए मिल रहे हैं, ठीक है नहीं तो क्या है मैं वहाँ पचास परसेंट डिस्काउंट है।
अच्छा। फ़ीस में से भी पचास परसेंट डिस्काउंट है। हाँ
तो मेरा कहने का मतलब यह है कि भाई आप जो है अपनी मेयर जो है अच्छी रखें बस, ब्रीडिंग में क्वालिटी में फोकस रखें आप, वो बहुत ज़रूरी है प्रदीप भाई।
यानी क्वाल क्वालिटी पे फोकस करें। बाकी सर जैसे बात करें हम रिंग की तो राफेल को कभी रिंग में उतारा क्या?
नहीं, कभी नहीं उतारा।
है? तो वैसे आप इस साल रिंगों में गए है ना?
जी।
बहुत सारी रिंगें आपने देखी। क्या एक्सपीरियंस रहा रिंगों के बारे में? क्योंकि मेरे को लगता है आपने भी शायद एक दो बच्चे या घोड़ियाँ उतारी थी रिंग में है ना?
भाई, एक बच्ची हमने उतारी थी रिंग में और उस बच्ची को टॉप टेन में से बाहर कर दिया था।
हम्म हम्म। अच्छा।
ठीक है, वो अभी जगराओं में जो है सेकंड नंबर पे आई बच्ची।
हम्म हम्म।
ठीक है तो मैं तो मतलब इन लोगों के डिसीज़न देख के हैरान हूँ। इन लोगों ने जो मतलब एक तरह से आप समझ लीजिए धंधा बना लिया इसे। जो शो करता है उसका क्या होता है कि शो में जो अपने बच्चे उसने बेचे हैं, ठीक है नहीं, वो उस बच्चे को साला दोबारा ख़रीद नहीं सकता।
हम्म हम्म।
ठीक है नहीं पंद्रह पंद्रह लाख के बीस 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 लाख के बच्चे बेचे हैं, ठीक है, पाँच लाख में लेने के लिए तैयार नहीं है, वो बच्चे वहाँ पे शो में विनर बन रहे हैं।
अच्छा नहीं जो बच्चे बेच दिए उनको दोबारा खरीदेगा नहीं? हाँ हाँ। हम्म
आप समझे नहीं, जो जजिंग कर रहे हैं, जो जज हैं, जिन्होंने कमेटी बना रखी है, अपने बच्चे उतार रहे हैं।
हम्म
एक में जज कर रहा है <laughs> सेकंड शो में अपना घोड़ा पकड़ के खड़ा है वहाँ, उसी का घोड़ा जीत रहा है।
हम्म
ऐसे ऐसे
तो मेरे मेरे लगता है कि ये बहुत गलत चीज़ है।
बहुत गलत चीज़ है। देखो, बहुत नाम वाले लोग हैं जिन्होंने अभी शो कराए हैं और उनके, मैं तो बहुत अच्छा समझता था उन लोगों को, भाई अच्छे रेपुटेड आदमी हैं, पैसे वाले भी हैं, सब कुछ हैं, पैसे के लिए कुछ नहीं करेंगे। लेकिन शो में हम, मैं और सद्दाम राणा, हम लगभग चौदह एनिमल लेके गए थे।
हम्म
रिंग में लगाने के लिए।
बिल्कुल।
आप हमारे दिल से पूछे ना, हम चौदह एनिमल लेके गए, सुनिए ज़्यादा ही चला गया और हम लोग रिंग में पहुँचे, ठीक है नहीं, मैं तो बता रहा हूँ लुधियाना शो में पहुँचे, हमने अपनी बच्ची लगाई और टॉप टेन से इन्होंने बाहर निकाली, हमने अपने चौदह के चौदह जो है एनिमल उसी दिन लोड किए और वापस लेके आ गए।
मुझे लगता है कि तीन चार लाख रुपए तो करीब अब आपका हाँ हाँ। हम्म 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 नहीं तो आपने ये पूछा नहीं कि भाई हमारी बच्ची अगर दस से बाहर करी तो क्या कारण था उसका?
कारण ये था जो शो कराने वाले हैं वो उन्होंने खुद ही अपने बच्चे लगा रखे हैं। तो भाई जब आपने अपने ही घोड़े लगाने हैं अपने, तो दुनिया का क्यों पागल बनाते हो यार आप लोग, क्यों बुलाते हो अपने शो में, ठीक है नहीं।
हम्म।
हम लोग तो यार हर तरह से सपोर्ट करने के लिए भी तैयार रहते हैं कि हाँ भाई कोई अच्छा ऐसा कमेटी हो या कुछ भी हो यार जो घोड़े को प्रमोट करने के लिए काम करे, अच्छे अच्छे डिसीजन ले। हम ऐसा नहीं था कि यार हमारी बच्चे जीते, जो डिज़र्व करे वो जीते, लेकिन <laughs> इतना भी यार हम लोग बीस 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 साल से घोड़े रख रहे हैं, टॉप के घोड़े हमारे पास हैं, टॉप की घोड़ियाँ हमारे पास हैं, एक से एक बच्चे हमारे पास हैं।
वो जो डिजर्व करता है।
जितना उन लोगों ने कभी सोचा हुआ तो बेचा नहीं या ख़रीदा नहीं, उतने के हमने ख़रीद भी ख़रीदे भी हैं और बेचे भी हैं, ठीक है नहीं। और हम तो छाती ठोक के बोलते हैं जो हमारे यहाँ से हमारी बच्चियाँ जो लेके जाते हैं, हम तो हमारा तो चैलेंज रहता है भाई अगर आपने हमारे से कोई बच्ची खरीदी एक लाख रुपए में और अगर एक साल बाद देना चाहे तो एक लाख बीस हज़ार रुपये ऊपर रख के वापस भी लेने की हिम्मत रखते हैं।
हम्म। यानी साल भर का स्टेबलिंग का चार्ज मिला के।
हाँ, क्योंकि हमें पता है ना हमारे पास क्वालिटी क्या है, समझे नहीं।
बिल्कुल।
लेकिन इन लोगों ने जो चोर बाजारी की है, जो बड़े बड़े जो अपने आप को ब्रीडर मानते हैं, जो उन्होंने बच्चियाँ बेची हैं, अब उनका सिर्फ यही धंधा रहता है किसी तरह उन्हें जिताएं।
तो मेरे को लगता है कि ये अधिकतर भाई हिंदुस्तान में जितने भी रिंग शो चल रहे हैं ना, अधिकतर रिंगों का, मैं सारी रिंगों की बात नहीं कर रहा, पर बहुत हद तक यानी कि साठ सत्तर परसेंट रिंगों का यही हाल हो गया है।
ये हद है भाई। मैं साठ सत्तर का नहीं, मैं तो मैं मैं देखो मैं तो अब घोड़ा अपना पैशन है, शौक है, ठीक है।
तो मेरे को लगता है कि ये हम्म हम्म
अच्छी चीज़ होगी दस आदमी मेरे पास आएंगे, नहीं होगी कोई नहीं आएगा, मुझे इन चीज़ों से कोई मतलब नहीं।
बिल्कुल। हम्म।
जोधपुर शो में भाई पाँच मिनट में आठ घोड़े जज कर दिए उसने
किस ये जोधपुर में?
जोधपुर में, पाँच मिनट के अंदर अंदर, सुनिए पाँच मिनट के अंदर आठ नौ घोड़े जज कर दिए।
अच्छा मैं तो गया नहीं था इस बार इस बार उसमें।
घोड़ा आता है वो चार आदमी करते हैं, हाँ जी जाओ लेके आओ, दूसरा लेके आओ।
हम्म हम्म।
यार तुम तो पहले से मतलब सब कुछ फिक्स करे बैठे हो। इतनी इतनी दूर से लोग जो हैं उम्मीदों से आते हैं यार, सारी चीज़ें अपना पैसा भी लगाते हैं, सब कुछ करते हैं, दुनिया भर का उनका बेचारा जुड़ाव रहता है यार, कम से कम उसका घोड़ा देख तो ढंग से लो।
यानी लोग जो कहते हैं कि भाई रिंग से पहले सेटिंग होगी तो मेरे को लगता है कि वो वो बात सही है क्या?
हाँ मैं कहता रहा हूँ तो उसके उसके बाद आप नतीजे देख रहे हैं ना, रिंग कैसे फेल हो रहे हैं, किसी रिंग में दो <laughs> एनिमल आ रहे हैं, किसी में तीन आ रहे हैं, ठीक है नहीं।
हाँ हाँ।
अच्छी चीज़ है। अब
और मेरे को लगता है कि लोग अब जागरूक होते जा रहे हैं, और लोगों को ज़्यादा दिन तक थोड़ी पागल बना सकते हो आप लोग।
जा कोई पागल नहीं बना सकता भाई साहब। और जो ये पागल बनाने का जिनका गेम ये चल रहा है ना, ये फ्यूचर में इतनी बड़ी खता खाएँगे कि ये याद रखेंगे, इनके घरों में कोई घोड़े देखने भी नहीं आएगा, ठीक है नहीं?
हम्म। हम्म। क्योंकि वो घोड़े के साथ ही गद्दारी कर रहे हैं ना।
घोड़े के साथ गद्दारी कर रहे हैं, अपने ईमान के साथ गद्दारी कर रहे हैं, ठीक है, वो वो तो चला गया।
ईमान का तो चलो कुछ है ही नहीं है घोड़ा मार्केट में। आप घोड़े की गद्दारी की बात करते हैं, ईमान विमान तो आदमी सोचता ही नहीं है। जा देखो कुछ लोग तो ऐसे हैं जो ये सोचते ही नहीं कि मेरी बदनामी हो जाए। वो कहें मेरी बदनामी पाँच हो तो दस परसेंट, उनको कोई उनको कोई दिक्कत नहीं है बदनामी का।
भाई काफ़ी बड़े लोग का काफ़ी बड़े लोग हैं भाई जो अपना जो ये सिस्टम घुमा रहे हैं। अच्छा उससे सबसे बड़ा नुकसान है नए बायर का। कोई नया बायर सोच रहा है कि यार मुझे तो चैम्पियन घोड़ा ही लेना है, ठीक है नहीं?
हम्म
दो चार चैम्पियन घोड़े तो अभी ऐसे बने हैं हर कैटेगरी में, ठीक है नहीं? कोई मिल्क टीथ में, कोई टू टीथ में, कि जो है अब मेरे घोड़े की फ़ीस खाली डेढ़ लाख मैंने जितने का मैंने अभी छः घोड़े पे तहसीलदार को छोड़ा है ना, ठीक है नहीं?
हम्म
उतने में वो तीन आ जाएँगे, लेकिन चैम्पियन है। आप समझे नहीं? तो नया बायर क्या करेगा वो बेचारा
वो जाके उन्हीं घोड़ों को लेगा फिर।
वो क्या वो उसे ठोकेंगे बढ़िया पैसे में उस घोड़े को, है?
हाँ हाँ।
वो ज़िंदगी भर साला देखता रहेगा कि मेरे तो इस घोड़े पे ना तो घोड़ी कवरिंग के लिए आ रही है।
और फिर उसके बाद में जाने के जाने के बाद में वो घोड़ा बिनर भी नहीं बनेगा और वो टेंशन में आ जाएगा।
अभी कभी ज़िंदगी में नहीं बनेगा, ठीक है नहीं? और तो मैं, मेरा भी यही कहना भाई नए बायर जितने भी हैं इन चीज़ों का ध्यान रखें। एक तो सस्ती चीज़ के चक्कर में अपना नुकसान ना करें, और चीज़ भी ऐसी जगह से लें यार, दस चीज़ों को देखें पहले, ठीक है नहीं?
हम्म पहले दस दस जगह पे जाए, पंद्रह जगह पे जाए, फिर पसंद आए फिर ले।
हाँ। देखें देखें अभी अभी मैंने कुछ घोड़े सेल किए तो अपने भाई हैं वो, तो वो मेरे पास आए तो उन्हें काफ़ी एनिमल लेने थे तो तीन मैंने उन्हें दिए।
हम्म
तो तीन देने के बाद मैंने उन्हें कहा कि भाई अब उन्होंने कहा ये भी चाहिए मुझे।
हम्म
मैंने कहा पहले भाई तुम ना आठ दस फार्म पे घूम के आओ, चीज़ों को देखो, ठीक है नहीं?
हम्म उसके बाद में लो।
हाँ देखो आप आप जब तक चीज़ें देखने के नहीं तब तक आपको क्या पता चलेगा क्या चीज़ चाहिए क्या नहीं चाहिए।
बाकी बस भाई ये है कुल मिला के कि रिंगों में भाई सुधार करो तो बहुत अच्छा रहेगा, नए बायर के लिए भी और भाई पुराने के लिए तो रहेगा ही रहेगा।
नहीं नहीं रिंगों में तो खैर सुधार अच्छा होगा ही होगा आने वाले टाइम में।
हाँ बिल्कुल।
और ऐसा नहीं है कि भाई कि जो है अब हमारा भी प्लान बन रहा है और हम लोग जो है इंडिया का सबसे बड़ा रिंग करेंगे, इसके उसके लिए भी बात करेंगे।
उसके बारे में भाई मैं आपको पर्सनल एक पूरा वीडियो बना के एक
नहीं उसके लिए तो पर्सनली आपको जगह का भी वो जहाँ जिस जगह पे होगा वहीं पे आपको बुला के वहीं हाँ।
ना ना सर उसके लिए आपका शुक्रिया, वरना आजकल तो हमारे को रिंग वाले बाहर ही निकाल देते हैं यार।
<laughs> आप ये देखो देखो
हम तो जो हमारे को रिंग में बुलाते हैं उनका तो हम हाथ जोड़ के शुक्रिया करते हैं। अब हम रिंग में हमारे लिए नहीं आते, हम रिंग में आते हैं उन लोगों के लिए जो हमारा वेट कर रहे होते हैं कि प्रदीप भाई लाइव आएंगे।
हम भाई मैं तो पहले भी आपके वीडियो के में कहा, जिन लोगों ने जो है जो यूट्यूबर हैं जो लाइव दिखाना चाहते हैं या जो भी मतलब जिनके लाखों फॉलोअर्स हैं, वो अपने व्यूअर्स हैं, वो अपना कैमरा लेके वहाँ एक टांग पे सुबह से लेके शाम तक खड़े हैं, उन्हें नहीं कवर करने दे रहे, तो आप भैया उसे शो को ग्राउंड में क्यों करते हैं? कमरे में करो ना अपने, अपने कमरों में करो, क्यों उन्हें ग्राउंड में करते भाई उन शो को?
<laughs> हाँ ये बात भी सही है। हाँ कहीं मान लो चलो कोई बाहर से भी वीडियो बना ले दिक्कत हो जावे ना, फिर कमरे में करो जो कोई।
अरे भाई ऐसा ना डर है हर आदमी को, कि जो है, जो हम जो चीज़ें कर रहे हैं, वो साला उसका खुलासा जो है सबके सामने ना हो। डर, एक डर इन लोगों के अंदर है और डर इसलिए है क्योंकि इनके मन में जो है चोर है।
बिल्कुल। चोर होता है उसके मन में, वही तो डर रहता है,
हाँ इसके इसके लिए आप ये देखिए, कोई भी घोड़े वाला किस घोड़े को कितने नंबर दे रहा है, कोई डिस्क्लोज नहीं करता है।
वो तो किसी को पता ही नहीं लगता।
कोई शीट क्यों नहीं देते हो भाई?
हम्म
क्या कारण है, क्यों नहीं दे रहे शीट?
हम्म।
क्यों नहीं नंबर डिस्प्ले कर रहे हो? क्यों नहीं बता रहे हो कि हाँ भाई वो मालिक कम से कम सुधार तो ले कि भाई तेरा घोड़ा जो है डिस्क्वालीफाई कर दिया सीधा। अरे डिस्क्वालीफाई क्यों कर रहे हो यार? उसके सौ में से दस नंबर दो, उसे सौ में से आप दस ही नंबर दो।
उसको समझा तो दो, कम से कम वो सुधार तो करे। हाँ।
अब बताओ ना यार, तेरे कान के दस नंबर थे, हमने तुझे दो ही दिए, तेरे कान देख क्या हाल है।
हम्म।
तेरा जो है ये जो है पैरों का जो है हुफ ओवर साइज है, या इसका पैर घुमा है, या कुछ भी जो भी बता रहे उसका नेक जो अच्छा नहीं है।
अरे कुछ भी कारण बताओ, बताओ तो सही।
हाँ उसे नंबर तो दो, डिस्क्वालीफाई करके तुम क्यों भगा दे रहे हो?
बिल्कुल।
ठीक है ना, ये चीज़ें बेकार है
बाकी दोस्तों रिंग के अंदर भाई जो भी लोग हैं, आप भी सब जागरूक हो, और जिस रिंग में आपको लगता है कि आपके दिल को लगता है कि यहाँ डिसीजन सही होगा, वहीं लेके जाओ, वरना फालतू में अपना एक दो लाख रुपए मत बिगाड़ो।
भाई। मैं तो आपके चैनल के माध्यम से कह रहा हूँ, अपने घोड़े दिखाने हैं तो प्रदीप भाई है और जो जैसे जो अपना यूट्यूबर है उन्हें बुलाइए, ढंग से घोड़ा पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार जो भी फीस इनका आने जाने का जो भी रहता है उनमें दिखाइए बढ़िया करके।
<laughs>
क्यों घोड़े को लेके उसे रिस्क भी इतना लेना, उसे बिठा के ले जाना, बेचारे को इतना ट्रैवलिंग कराना, फिर वहाँ शो में जाके उसके जो है उसकी धज्जियाँ उड़वानी, अच्छे घोड़े के वापस लेके आना, बेइज्जती ऐसा ना वैसा धंधा बना लिया इन शो को।
बिल्कुल सर। बेइज्जती करा के फिर घर आ जाओ।
मुझे तो ऐसा लगता है कमाई का धंधा है, ये लोग कमाई कर रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन इस मिथ को भी हम लोग तोड़ेंगे और ढंग से तोड़ेंगे, ठीक है नहीं।
बिल्कुल।
और फिर मैं यही बात बोल रहा हूँ, इसके लिए एक अलग से वीडियो बनाएंगे, इंडिया का टॉप क्वालिटी का जिसे क्या बोलते हैं शो, वो कराएंगे। और आपके वीडियो के माध्यम से कह रहा हूँ, कमेटी का कोई मेंबर अपना घोड़ा नहीं लगाएगा, जज की तो बात ही छोड़ दो।
अच्छा।
हाँ
चलो भाई, उसकी मैं आपको प्रॉपर वीडियो बना के और सारी जानकारी दूंगा। भाई सर अगर हम बात करें जो एक और बच्चा हम लोगों को इसी वीडियो के अंदर दिखाने वाले हैं, क्या नाम है इसका?
जी, ये शान भारत है। हाँ, ये भारत रत्न का बच्चा है और बहुत ही सुंदर और बहुत स्ट्रॉन्ग बोन साइज का बच्चा है।
शान भारत। हम्म। और माँ की साइड से सर?
मदर इसकी हंसराज वरकाना की है, वरका घोड़ी, और बहुत अच्छी घोड़ी है वो।
हम्म।
तो उसका ये बच्चा है और अभी मेरे ख्याल में बत्तीस महीने का हो गया है और सिक्सटी फाइव से प्लस है अभी।
बत्तीस महीने का। और मार्किंग में क्या है सर ये?
मार्किंग में माथे ब्लेजर, दो पैर वाइट है। अभी लगभग इसे तेरह तेरह चौदह घोड़ी पे छोड़ दिया हमने, अभी स्टार्ट किया इसे।
इस इसी सीजन में? बिल्कुल।
जी
बाकी मेरे लगता है सर चार घोड़े हो गए, अब चार घोड़े के पास घोड़ी आएगी तो मेरे लगता है आपके सिर को दर्द तो बढ़ जाना। अगर माने चलो दो दिन भी घोड़ी रखनी तो रखेंगे कहाँ?
नहीं, कोई इश्यू नहीं है घोड़ी रखने का, तो हमें उसकी तो कोई दिक्कत, जगह बहुत बहुत जगह है, कोई कोई दिक्कत ही नहीं है।
है पूरा जुगाड़?
उसका तो
क्योंकि बहुत सारी जगह क्या रहता है कि जुगाड़ नहीं रहता तो भी दिक्कत आती है, आदमी कहता है आज ही मैट कराओ आज ही ले जाओ।
ना ना, आप ऐसा है ना, अब जब भी कोई घोड़ी हमारे पास आती है तो प्रॉपर डॉक्टर रहते हैं, वो जब कहता है तभी घोड़ा छोड़ते हैं, ना नहीं छोड़ते हैं।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। अच्छा उससे पहले नहीं छोड़ते?
क्या ऐसा ना भाई कि आप लाख डेढ़ लाख फीस भी दे रहे हैं, उसके बाद जो है घोड़ी को जो है पाँच दो ढाई हज़ार या चार हज़ार रुपये जो डॉक्टर की फीस है दे के प्रॉपर चेक नहीं करा रहे हैं, क्या फ़ायदा फिर घोड़ा छोड़ने का।
हम्म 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 बिल्कुल।
फिर क्या होता है घोड़ियाँ खाली रहती हैं, सही टाइमिंग नहीं होती।
फिर वो वो आ, फिर आपको भी परेशानी और सामने वाले को भी परेशानी।
हाँ सामने वाले की वही तो, वो घोड़ी फिर बेचारा दोबारा लेके आएगा, दोबारा छोड़ेंगे, फिर वो तीसरी बार को फिर खाली रहेगी, फिर तीसरी बार छोड़ेंगे, वो हमें तो इतनी फीस नहीं देगा बेचारा जितना उसका किराया किराया लग जाएगा,
हम्म हम्म। हम्म फीस से ज़्यादा कभी कभार लोग किराया दे देते हैं।
किराया दे देते हैं।
हाँ।
तो इसलिए जो ज़्यादा दूर से घोड़ियाँ आती हैं तो मेरा यही रहता है कि यार वो जो है कन्फर्म होकर चली जाए तो ज़्यादा अच्छा है।
बाकी सर जैसे एक बार आपने पैसा लिया तो कितनी बार तक जंप देते हो? क्योंकि आजकल ये भी देखने में मिला है जब आदमी दूसरा जंप लेने के लिए जाता है तो वो घोड़े वाला कहता है आधे पैसे और दो,
केवल डॉक्टर की फ़ीस लेते हैं उसके बाद,
ये डॉक्टर की फीस।
बस बिना डॉक्टर के दूसरी बार छोड़ते ही नहीं है, तीसरी बार भी नहीं छोड़ते हैं, बस।
अच्छा अच्छा दूसरी बार छोड़ते हैं यानी कि।
नहीं जैसे घोड़ी खाली निकल गई तो क्या पता उसके अंदर कोई इन्फेक्शन ना हो या कोई और बात ना हो, तो जब भी घोड़ी आएगी डॉक्टर प्रॉपर चेक करेगा तभी घोड़ा छूटेगा।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। बिल्कुल, यानी दूसरे जंप का कोई पैसा नहीं रहेगा।
कोई पैसा नहीं है, तीसरे का भी कोई पैसा नहीं है, लेकिन डॉक्टर की फ़ीस आपको बस देनी पड़ेगी।
बिल्कुल, क्योंकि मेरे को लगता है कि सर आज के टाइम में क्या है फीस भी बहुत महंगी है। अगर माने चलो हर जंप का आदमी पैसा दे तो मेरे को लगता है कि बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ जाए बच्चा।
नहीं नहीं, मैंने मैंने पहले बताया कि केवल और केवल डॉक्टर की फ़ीस, बस।
डॉक्टर की फीस का पैसा है, बाकी भाई पहली हीट दूसरी और तीसरी हीट, अगर पहली हीट में रह जाए तो फिर को आपको कोई लफड़ा है ही नहीं है।
हाँ।
और बाई चांस नहीं रहे तो दूसरी हीट में भाई डॉक्टर से चेक करवा के फिर सर घोड़ा छोड़ देंगे।
दूसरी में फिर छोड़ेंगे।
तो भाई उसका कोई नहीं है, मैंने वीडियो में क्लियर कर दिया। बहुत सी बार आदमी कह देता है कि प्रदीप भाई यार हम वहाँ गए थे वहाँ तो ऐसा हुआ, तो आजकल मैं वीडियो में क्लियर करा लेता हूँ, मैंने कल को कोई दिक्कत आए तो भाई वीडियो देख लेना।
नहीं जी,
<laughs> बाकी सर इसकी भी फीस पचहत्तर हज़ार रुपये रखी है ना।
इसकी भी पिचहत्तर हज़ार रुपये हैं और बहुत अच्छा घोड़ा है और उम्मीद काफ़ी है इससे कि इसके रिज़ल्ट बड़े टॉप रिज़ल्ट आएंगे।
हम्म। तो सर रिजल्ट अपने जैसे तहसीलदार की बात करें, इस घोड़े की बात करें, लगभग कितने टाइम में आना चालू हो जाएंगे रिजल्ट?
एक साल बाद ही आएंगे, मतलब इसके नौ मतलब ये भी मतलब एक डेढ़ महीने पहले छोड़ना शुरू किया।
एक साल में। अच्छा अभी छोड़ा है तो मा, माने चलो,
हाँ, और तहस तहसीलदार को तो अभी जो है लगभग दस दिन ही हुए हैं।
तो ये माने चलो कम से कम दस ग्यारह, वही एक साल ही मान के चलो, है ना।
हाँ, एक साल ही मानो, नेक्स्ट ईयर ही आएंगे।
चलो भाई सर आपने जो भी सपने सजोए इन घोड़े से, मेरा लगता है आपने हॉर्स लवर की तरह सेवा करी है तो सपने तो साकार होंगे ही।
ये सपने साकार होंगे और बच्चे अच्छे आएंगे और उम्मीद है जिन लोगों ने बड़ी उम्मीदों से घोड़ियाँ क्रॉस कराई हैं उनके पास अच्छी क्वालिटी के बच्चे आए।
बिल्कुल। बाकी भाई इन जो घोड़ा हमने आपको दिखाया भाई राफेल और शान भारत, इन दोनों की दोनों घोड़ों की जो कवरिंग फीस है वो पचहत्तर हज़ार रुपये। तो कोई भी भाई अगर अपनी घोड़ी मैट कराना चाहता है तो सर के नंबर टैक्स में चल रहे होंगे, आप भाई लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों हम आप, आपको अगले पार्ट के अंदर सर के फार्म की जो बच्चियां हैं वो हम आपको भाई थर्ड पार्ट के अंदर दिखाने वाले हैं।